हेलो मेरे प्यारे साथियों, मैं आप सब लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पे हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं sdm के पावर्स, सैलरी और इसको मिलने वाली सुविधाओं के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, आप में से बहुत सारे अभ्यर्थी कमेंट के माध्यम से यह जानना चाह रहे थे बिहार के लिए स्पेसिफिकली कि बिहार पीपीएससी के माध्यम से जो sdm बनते हैं उनके पावर्स क्या-क्या हो सकते हैं, उनकी सैलरी क्या होती है और इनके मिलने वाली जो मूलभूत सुविधाएँ होती हैं वो क्या-क्या होती हैं। तो आज के इस video में कंप्लीट हम लोग इसी टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने जो Bpsc sdm जो लिखा है ये हर एक राज्य के लिए स्पेसिफिक होता है, सिंपली आप इसको कह सकते हैं। लेकिन इनको जो मिलने वाली सुविधाएँ जो होती हैं वो हर एक राज्य में थोड़ी बहुत अंतर के साथ एक जैसी ही होती है। तो अगर आप किसी दूसरे राज्य से भी हैं और वहाँ भी अगर आप sdm बनते हैं तो आपको जो है यही सारी सुविधाएँ प्रोवाइड करवाई जाएंगी। तो सबसे पहले हम लोग मिलने वाले पावर्स, फैसिलिटी और वेतन के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। तो चलिए video में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें कि जैसा कि आपको सुनने में आया होगा कि जो यूपीएससी क्वालिफाइड करता है उसको, उसको भी sdm बनाया जाता है और जो Bpsc क्वालिफाइड करता है यानी उसको जो जिस सिलेक्शन पाता है Bpsc में उसको भी sdm बनाया, बनाता है, बन, बनाया जाता है। तो इन दोनों में अंतर क्या है? तो फ्रेंड्स एक बात को ध्यान रखें कि इन दोनों में बेसिक सा अंतर ये है कि यूपीएससी के जो जितने भी आईएएस ऑफिसर्स होते हैं यानी यूपीएससी का जो ग्रुप ए, ए, पूरे ऑल इंडिया लेवल के जो जॉब होते हैं, सिंपली जिसका कह सकते हैं कि जिसका रैंक जो है सो थोड़ा सा बेटर होता है, तो उनको क्या करते हैं कि वो जो है सो sdm उनको बनाए जाते हैं। यानी उनकी जो पहली पोस्टिंग होती है जो यूपीएससी को क्वालिफाई करके आते हैं तो उनकी पहली पोस्टिंग sdm के पोस्ट पे होती है। लेकिन Bpsc में बस फ़र्क इतना आ जाता है कि Bpsc के जो टॉप रैंकर्स होते हैं, कहने का अर्थ ये होता है कि जो Bpsc में जो सबसे ज़्यादा नंबर लाने वाले अभ्यर्थी होते हैं उनको ही sdm बनाया जाता है। तो sdm और कुछ राज्य में sdm और डेप्यूटी कलेक्टर जो होते हैं सो एक जैसे ही होते हैं। तो एक बात को आप लोग ध्यान रखें कि चाहे अगर हम लोग बात करें sdm या डेप्यूटी कलेक्टर तो ये कुल, कुल मिलाकर एक जैसी ही बातें हैं। तो यूपीएससी से अगर कोई बंदा sdm बनता है तो उसको चार से पाँच साल तक सिंपली अपनी सर्विस देनी पड़ती है। लेकिन अगर कोई बंदा state pcs के माध्यम से अगर sdm बनता है तो उसको नौ से दस साल तक इस पोस्ट पर रहना पड़ता है, तब जाकर के उसकी अगले पोस्ट पर जो है पदोन्नति होती है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं sdm का मतलब ही क्या होता है, सब डिविजनल ऑफिसर। तो इसका ये फुल फॉर्म आप इसको कह सकते हैं, सब डिविजनल ऑफिसर जो अपने जिला की प्रशासन की देखरेख करने वाला दूसरा सबसे प्रमुख व्यक्ति होता है। पहला व्यक्ति जो होता है आपका डिप्टी मज-, ए, ए, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है, जिसको डीएम के नाम से भी जाना जाता है। ये सबसे पहला व्यक्ति होता है। और जो दूसरा व्यक्ति जो होता है सो आपका sdm होता है, यानी सब डिविजनल ऑफिसर आप इसको कह सकते हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम लोग बात करें इसके कुछ जिम्मेवारी के बारे में या इसके काम के बारे में, तो ये करता क्या है, तो देख सकते हैं कि ये मुख्य रूप से करने का काम करता है, यह लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करता है। इसका जो सबसे प्रमुख काम है वो जिला में शांति व्यवस्था को बनाए रखना होता है। ये लॉ लॉ एंड ऑर्डर को अच्छे तरीके से मेंटेन करने का काम करता है। साथ ही साथ जो टैक्स से रिलेटेड चीज़ों की जो वसूली होती है वो भी आपका क्या करता है, SDM ही करता है। उसके बाद सरकार जो नए नए योजनाओं को लाती है, समय समय पर लाती रहती है, उसको भी ये लागू करवाने में सहायता करती है और इसको भी ये लागू करवाती है। इसके बाद अलावा अगर हम लोग बात करें तो आपदा के समय फॉर एग्जांपल अगर अभी भूकंप आ जाए या अभी सुनामी आ जाए किसी स्पेसिफिक एरिया में, तो यहाँ के जो प्रशासक होते हैं यानी यहाँ के जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं वही आप लोगों की सहायता के लिए बहुत सारे विभिन्न प्रकार के सहायता प्रदान करते हैं। तो इसमें आपका SDM का भी योगदान होता है। उसके बाद सबसे इंटरेस्टिंग बात अगर जानें इनके जिम्मेवारी के बारे में, तो SDM को जो है आपको यह SDM को जो है बीडीओ, सीओ और तहसीलदार आकर के रिपोर्ट करते हैं, यानी अपने कार्य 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 के बारे में बताते हैं कि इसने किस किस प्रकार से इन योजनाओं को लागू करवाया और किस किस प्रकार के उनके फीडबैक से सामने आ रहे हैं लोगों के, तो ये आकर के SDM को रिपोर्ट करता है और ये SDM जो होता है वो आपको डीएम को रिपोर्ट करता है। तो इस बात को ध्यान में रखें, ये आपके जिला का जो होता है सो दूसरा सबसे प्रमुख व्यक्ति होता है। उसके बाद अगर इसके सुविधाओं की बात करें तो फ्रेंड्स ये एक प्रकार का ऐसा जॉब होता है जो 24 आवर्स का होता है। इसमें आप आपके काम के घंटे कभी भी निर्धारित नहीं होते हैं। जब भी ज़रूरत पड़ता है आपको अपने घर से या आपको अपने ऑफिस से फील्ड वर्क के लिए निकलना पड़ सकता है। साथ ही साथ इसमें कोई काम के घंटे फिक्स नहीं किए जाते हैं। तो इस इन इस वजह से जो है सो इसको विभिन्न प्रकार के ऐसे भी सुविधाएँ दिए जाते हैं जो और लोगों को नहीं प्रोवाइडेड होते हैं। तो सबसे पहले सुविधाओं की बात करें तो ये लोग सरकार की तरफ से इनको जो है एक सरकारी आवास प्रोवाइड करवाया जाता है जो कि काफ़ी कम खर्च पर इनको प्रोवाइड करवाया जाता है। साथ ही साथ इनको जो है एक अपनी गाड़ी प्रोवाइड करवाई जाती है, एक ड्राइवर इनको मिलता है। साथ ही साथ इनके जो इस जो इस घर में रहते हैं तो उसमें जो मिलने वाली बिजली होती है, बिजली होती है, पानी होती है या और भी जो अत्याधुनिक सुविधाएँ होती हैं, फॉर एग्जांपल आप कह सकते हैं आपके फ़ोन का जो बिल होता है वो भी इवन गवर्नमेंट आपको पे करती है। तो ये कुछ प्रकार विभिन्न प्रकार के सुविधाएँ होती हैं या ये कभी भी किसी भी प्रकार के किसी भ्रमण में जाते हैं, फॉर एग्जांपल वो इनके ऑफिस के लिए होता है या पर्सनल पर्सनल भ्रमण होता है इनका, या किसी काम के लिए जाते हैं या ये अपने पर्सनल काम के लिए जाते हैं, तो ये मुख्य रूप से सरकारी आवास में जाकर के ठहर सकते हैं, यानी ये मुख्य रूप से सरकारी आवास में ठहरते हैं। या अगर इन लोगों का अगर पोस्टिंग जो होता है, एस डी एम्स की पोस्टिंग अगर सेंसिटिव इलाकों में होती है तो इनके पूरे फैमिली को जो है पुलिस की प्रोटेक्शन भी दी जाती है। तो ये कुछ मुख्य सुविधाएँ जो इनको प्रोवाइडेड होती हैं, तो इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं। उसके बाद इनके जो है जब ये रिटायर्ड होते हैं तो इनको पेंशन मिलती है, और अगर इनकी मृत्यु हो जाती है, पेंशन यानी रिटायर होने के बाद अगर इनकी मृत्यु हो जाती है तो इनके जो जीवन साथी होते हैं उनको ज़िंदगी भर जो है सो इनकी पेंशन मिलती रहती है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें इसके वेतन के बारे में तो फ्रेंड्स इसका जो वेतन होता है तकरीबन 50 से लेकर साठ हज़ार के बीच ये फ्लक्चुएट करता रहता है। यानी कहने का अर्थ ये होता है कि 50 से 60 के बीच रहता है इनका वेतन। तो फ्रेंड्स ये मैं मैं आप लोगों को BPSC SDM के पावर, सैलरी और फैसिलिटी के बारे में बताने की कोशिश किया। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। इस तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रह सकते हैं। Thank you very much. मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद। God bless you all.